तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा आप अपने pixellab ऐप में Custom Font Add कैसे कर सकते हो। दोस्तों pixellab ऐप में बहुत लिमिटेड font अवेलेबल है जिससे आप अपना thumbnail या पोस्टर काफी तगड़े एडिट नहीं कर सकते हो। तो इस वीडियो में आपको वही बताऊंगा आप उसको डाउनलोड कैसे करोगे font को और उसको ऐड कैसे करोगे। इनफैक्ट आपको मैं करके दिखाऊंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
इसके लिए आपको अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। उसके बाद सर्च बार पे आपको सर्च करना है font फॉर pixellab। आप ये सर्च कर लो, उसके बाद बहुत सारे वेबसाइट आएंगे। आपको पहले वेबसाइट पे क्लिक करना है जिसका नाम है डा फॉन्ट्स। इस पे बहुत सारे फॉन्ट्स अवेलेबल है। आपको जो भी पसंद आता है, जो भी उसके राइट साइड में नीचे डाउनलोड का लोगो है, आप उस पर क्लिक करके उसको डाउनलोड कर सकते हो। बहुत सारे फॉन्ट है, आप अपने चूज के हिसाब से, अपने पसंद के हिसाब से, अपनी ज़रूरत के हिसाब से डाउनलोड कर सकते हो। मैं यहाँ पे एक डाउनलोड पे क्लिक किया और देखो ये डाउनलोड हो चुका है। तो आप इस वेबसाइट से भी बहुत सारे font अवेलेबल है, इस पर डाउनलोड कर सकते हो। और दूसरा वेबसाइट है 1001 फॉन्ट्स, इस पे जाके इस पे भी काफ़ी तगड़ी सी font अवेलेबल है। आपको जो भी font चाहिए उसको डाउनलोड कर सकते हो। सबसे बड़ी बात यहाँ पे कोई पैसा आपको नहीं देना, सारे के सारे चीज़ फ्री। आप जो font चाहो डाउनलोड कर सकते हो। देखो मैं डाउनलोड पे क्लिक किया तो ये डाउनलोडिंग स्टार्ट हो गया। आप यहाँ से जो भी font चाहो डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड कर लेने के बाद आपको ओपन कर लेना है फाइल मैनेजर ऐप, जो कि आपके फ़ोन में डिफ़ॉल्ट रहता है। फाइल मैनेजर ओपन कर लेने के बाद यहाँ पे आपको ढूंढना है अपना font जो कि आपने अभी डाउनलोड किया है, वो किस फोल्डर में गया है ये आपको ढूंढना है। ढूंढने के बाद इस सबको जिप फाइल से बाहर कर लेना है। ये सारे जिप फाइल में आते हैं, इसको आपको जिप फाइल से बाहर ले जाना है। जिप फाइल से बाहर ले जाने के बाद आपको अपना pixellab ऐप ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको ए पे क्लिक करना है जो कि टेक्स्ट को एडिट करने के लिए आता है। उसके बाद आपको क्लिक करना है font पे। उसके बाद माई font का ऑप्शन आपको उस पर क्लिक करके प्लस के आइकन पे आपको क्लिक करना है, जो कि यहाँ पे दो प्लस का आइकन है, आप दूसरे पे क्लिक करना, ना कि पहले पे। उसके बाद फोल्डर में से आपको अपना font ढूंढ लेना है। उसके बाद उस font पे क्लिक करके ऐड पे आपको क्लिक करना है। फिर से क्लिक करना है, font को ढूंढ लेना है, उस font पे एक बार आपको क्लिक करना है। जैसे कि ये मेरा font है, मैं इस पर एक बार क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद नीचे ऐड डिक्शनरी का ऑप्शन उस पर क्लिक कर देता हूँ। फिर, फिर से सेम प्रोसेस, एक एक करके आपको सारे font को ऐड कर लेना है। आपको ओपन कर लेना है उस font के फोल्डर को, फिर font को, फिर आपको एक बार font पे क्लिक करना है। जैसे इस font पे एक बार क्लिक किए, उसके बाद ऐड डिक्शनरी पे क्लिक कर देना है। सारे font ऐड हो जाने के बाद नीचे एक ओके का ऑप्शन है, आपको ओके कर देना है। जैसे ओके कर दोगे तो कोई font एक सेलेक्ट हो जाएगा। आप font चेंज भी कर सकते हो। आप देखो मैं font पे जाता हूँ, फिर माई font का ऑप्शन इस पे जाता हूँ तो सारे font ऐड हो चुके हैं। मैं इसका font स्टाइल चेंज कर सकता हूँ। दोस्तों pixellab ऐप में ऐसे ही होते हैं font ऐड।
वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। इस तरह के वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें।